हेलो नमस्कार दोस्तों आज का हमारा टोपिक है विंडो 11 ब्लू एसकीन बैट सिस्टम कंफिग इन्फो इस तरह का एरर आता है तो इसको कैसे फिस्ट करते हैं वो देखेंगे और प्लीज गया यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैन हैंगे जहां पर एक और आता होगा वहां पर एक ऑप्शन आता होगा एडवांस मोड में जाने के लिए तो आपको क्यांगे उसके उपर आपको किलिक करके यहां पर आपको आज Willow नहीं आते तापको क्या नहीं को यहूँद बूटेबल प्रताइब आपको बना लेना है window 11 का bootable paint drive आपको बना लेना है उसके थुरू आपको boot करके यहाँ पर आपको advanced mode में आ जाना है दोनों method में से किसी भी method पर आप advanced mode पर आएंगे तो यहाँ पर यह सारा option आपको दिखने लग जाएगा सबसे पहले आपको क्या करना है start up repair इसके ओपर आपको click कर देना है click करते हैं इस तरह से repair होना शुरू हो जाएगा जो भी starter का problem होगा उसको automatic repair करके उसको fix करना शुरू कर देगा इसके बाद इस तरह से आपके case में भी window आ जाएगा जो भी problem होगा उसको fix कर देगा इसके बाद आपको क्या करना है shutdown के उपर click करके आप इसको restart करके check कर लिजएगा आपका problem solve हो जाएगा यदि फिरभी problem solve नहीं होता है तो आपको क्या करना है यहाँ पर advanced option के उपर आपको click करके यहाँ पर आपको click करना है इसके बाद आपको क्या करना यहाँ पर रिये स्टार्ट के उपर आपको क्लिक कर दिना है क्लिक करने के बाद यह सेफ मोड में रिये स्टार्ट हो जाएगा वहाँ पर एक option आजाएगा यहाँ पर आप देख लीजेगा आपके case में कौन सा button प्रेस करने से Safe Mode में चला जाएगा वैसे ज़्यदातर case में F7 होता है तो वहाँ पे आप चेक कर लिजएगा आपके case में वहाँ पे क्या लिखा हुआ रहा है Safe Mode में जानने के लिए वहाँ पे क्या की प्रेस करने के लिए बोलता है वो key press करके आप safe mode में चले जाएगा safe mode में जाने के बाद यदि वहाँ पे चला जाता है इसका मतलब आपका problem fix हो जाएगा तो वो चीज आप यहाँ से check कर सकते हैं चलिए आप हम क्या करते हैं यहाँ पे back आ जाते हैं safe mode में जाने के बाद भी आपका problem solve नहीं होता है तो आपको क्या करना यहाँ पे एक option देख जाएगा uninstall update इसको पर आपको click करना है click करने के बाद यह window आ जाएगा यहाँ पे आपको दो option देख जाएगा यहाँ पे latest quality update देख जाएगा यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं आपके case में यहाँ पे जो भी update होगा इसको uninstall करके उसके बाद system को restart करके आप चेक कर लिजएगा आपका problem solve हो जाएगा यदि फिर भी problem solve नहीं होता है तो आपको क्या करना यहाँ पे advance mode के उपर आपको आ जाना है अब आपको क्या करना है यहाँ पे आपको दिख जाएगा system restore इसके उपर आपको क्लिक कर देना है क्लिक करते हैं इस तरह से window open हो जाएगा इसके बाद आपको क्या करना है यहाँ पे next पे क्लिक करना है इसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा तो यहाँ पर local taxi दिख जाएगा इसके बाद आपको क्या करना है यहाँ पर फिनीज को पर आपको किलिक कर देना है किलिक करते हैं इस तरह से window आएगा तो आपको क्या करना है यहाँ पर yes पर किलिक करते हैं इस तरह से यह system को restore करना शुरू कर देगा तो आपको क्या करना है complete ह झाल झाल रियस्टर होने के बाद यहाँ पे आपको लिखा हुआ जाएगा system restore complete successful इस तरह से लिखा हुआ जाएगा आप आपके आकने यहाँ पे restart को पर आपको किलिक कर देना किलिक करते हैं इस तरह से यह restart होना सुरू हो जाएगा रियस्टार्ट होने के बाद यहां पे भी लिखावा जाएगा system restore complete successful आपको क्या करना है यहां पे close कर दिने के बाद आपका problem solve हो जाएगा आपके case में फिर भी problem solve नहीं होता है तो आपको क्या करना है वहाँ पे अडवानस मोड पर आपको आना है चलिए मैं वहाँ पर आपको ले चाकर दिखाता हूँ आपको आगे क्या करना है यहां आने के बाद आपको क्या करना है यहां पे आपको टुरबल सूट के ऊ अपर यानि-सी डाइब के अंदर जो भी file होगा उसको delete नहीं करेगा बांकि जो भी एप होगा उसको delete कर देगा जो भी setting होगा उसको delete कर देगा यदि आप यह option सेलेट करेंगे को यहां पर remove के बाद आपको क्या करना है टुर्वल सूट को पर आपको क्लिक करना है इसके बाद यहां पर आपको एडवांस ऑप्शन को पर आपको क्लिक कर देना है अब आपको क्या करना है यहां पर कमांड पर दिख रहा है इसको पर आपको क्लिक कर देना है किलिक करते हैं इस तरह से cm आपको यहां पर करते हैं यह हाँ पर आप you from I am आपको इस तुरह से सारों हो या या यह पाथ ओपन हो चाएगा इसके अंदर आप दिख जाएगा कोई और रहें अब आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर दिख जाएगा program file window यहाँ पे आपको दिख जाएगा जदि आपके case में यह साड़ा option नहीं दिख रहा है इसका मतलब आपके case में C drive के अंदर window install नहीं है किसी और drive के अंदर window install होगा यानि तो किसी और drive के अंदर यहाँ पे दिखेगा इसलिए आपको यह confirm कर लेना है आप जो drive select करें उस drive के अंदर यह file है या नहीं है तो यह आप select कर लिजएगा आपके case में D drive के अंदर दिखाते है तो D drive आपको select करना है E drive के अंदर दिखाते है तो E drive आपको select करना है तो यह चीज़ यहाँ से आप confirm कर लिजएगा उसके बाद आपको क्या करना है यहाँ पे आपको tap कर दिने है CD CD टैप करने के बाद आपको space देना है इसके बाद आपको forward slash करना है इसके बाद यहाँ पे आपको tap कर दिने है window इसके बाद forward slash इसके बाद यहाँ पे आपको tap कर दिने system 32 इसके बाद आपको forward slash इसके बाद आपक आपने केयों मैं आपको किया करना है अब इस के तैप करते कह लिए इंकर ऐंब आपको यहां पे इंटर करते हैं fier करती हैं यहां से कमान officers हो जाएगा रण होने के बाद यहां पर यह कोपी हो जाएगा अब आपको यहां पे टैप करते हैं यहां से कमांड आ जाएगा यहां copy space दिजेगा इसके बाद start tap करना है dot tap करना है इसके बाद फिर से आपको start tap करना है इसके बाद space देना है यहाँ पे dot dot इस तरह से tap किजेगा इसके बाद यहाँ पे आपको enter कर देना है क्लोज करने के बाद आपको क्या करना यहाँ पे continue के ओपर आपको किलिक कर देना है किलिक करते हैं इस तरह से आपका window स्टार्ट होना शुरू हो जाएगा इस तरह से आपका window स्टार्ट हो जाएगा आपको मैं 4-5 प्रोसेस बताया हूँ किसी एक प्रोसेस से इस error को आप fix कर सकते हैं और प्लीज गये चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें थैंक यू